हेलो गाइज वेलकम बेक तो वर यूटूब चैनल और आज अपने को मिला है हटी की तरफ से एक सर्प्राइज जिसमें की है हटी का एक न्यू प्रोड़क्ट जिसका की नाम है ऑंसीस हिंजेज तो ये किंजेज का एक निया सीरीज है जो की मुस्ती मेड इन इंडिया इसका जो फंक्शनलिटी है वो कैसा है तो चलिए इसको अन बॉक्स करते हैं यह एक दम नया प्रोड़क्ट ऑंसीस हिंजी जैसा कि आम एंसिन किया गया है जो कि एक जर्मन ब्रांड है बहुत ही फेमस ब्रांड है इंडियर रेटेड हाड़र प्रोड़क्स के लिए तो यह एक न्यू सीरीज है सॉफ्ट हिंजेज का इसके ज्यादा तर प्रोड़क्ट जो है वो मेड इन इंडिया रहते है अभी जो ओंसीस रेंज जो है तो यह हैंज जो मेडिन इंडिया है राइट नो जो अपने पास जो सेंपल प्रोड़क्स मिला है अपने को हैटी की तरफ से वो है एक सॉफ्ट क्लोज हिंजेज तो सेंपल में जो दिया हूँ जीरो डिग्री जीरो क्रेंक बोल सकते आप जीरो क्रेंक हिंजेज है विद सॉफ्ट डो सिस्टम जैसा कि आप देख पार है जमूथ ली तो इनका एड्वांटेज यह है कि जो यह हिंचे से वह क्लिपओन हिंचे से अगर आप च्छाओ तो जो डॉर है जिस डॉर में यह फिक्स किये गए है उस दोर को अपर चाओ क्लीन करने के लिए और आप पर पर प्रपस के लिए अगर आप वह दॉर को रिमुव करना चाहते यह inside का part है जहांपर की cliff जो है इसके वो fix होते यह हो गया अपना door वाला part माल लिजी यह door है तो यह door जो है वो रिमू हो गया पूरी तरह से तो अगर अगेन आप जब इसको fix करना चाहते है तो उसको location पर रखके मारक करना है तो एक इसको कैसे भी यूप आपका सो चुखाए है उनको निकालना और क्सक्रा Cake करना का अधिक हो चरा इंग Sak сторон कें आपको च्छो और इन soft close hinges का benefit और आथा कि आप दर्वाजे को जोर से भी close करते हैं जोर से भी पटक देते हैं फिर भी यह अपने रिसाब से smoothly जो है इनका कितना भी धक्का दे देंगे लेकिन smoothly जो है slowly close होंगे तो दिखिए जैसे कि इनकी जो technical details से उसके बारे बात करते हैं यह जो hinges है वो suitable है door thickness के लिए from 14 mm to 25 mm थिक डोर अगर डोर का size 25 mm से ज्यादा है तो यह hinges उसमें suitable नहीं होंगे उसके लिए हैटी कई दूसरे hinges लगते हैं उसके बाद में इसमें जो कप diameter जो इसका hinges का जो hall है वो 35 mm का and cup depth जो है वो 11.5 mm रहना चाहिए जो इस hall का depth है वो 11.5 mm रहना चाहिए और जो hall का circle है वो रहना चाहिए 35 mm का इसको fix करने के लिए उसके बाद में है integrated overlay adjustment plus minus 2 mm का adjustment कर सकते आप plus minus 2 mm पर नीचे होता है तो integrated depth adjustment plus 2.5 mm और 1.5 mm यह depth का वो भी आप adjustments में कर सकते हैं और जो इनका finish है वो है still nickel plated तो still nickel plated chrome type में जो है वो finish आता है आपको और अब चलिए इसके बात करते हैं के future के बारे में तो इसमें जो कर future की बात की जाए तो इसमें अपने को मिलता है fast assembly concealed hinges और integrated silent system next feature है इसका opening angle 105 degree automatic soft closing from 35 degree of opening 35 degree होने के बाद यह अपने आप automatically close हो जाएगा उसके बाद है optimized silent system performance over a wide temperature range of plus 5 degree to 40 degree celsius tested for 40,000 hinges opening and closing cycle 40,000 बार इनको open close करने तक इसमें कोई दिक्कत नहीं आती है और अगर उसके बाद भी ऐसी कोई दिक्कत है तो है टीक एक बड़ा ब्रांट है आप जस्ट क्टालफी नमर पे help plane नमर पे call करेंगे तो उनकी तरफ से जो मदद की जा सकती है की जाएगी तो mechanism है वो वर्क कैसे करता यह जो soft close हो रहे हैं उनके पीछे में क्या का ऐसा सिस्टम लगा हुआ है तो इसके लिए अपने को इनको अगें दूबार ओपन करना पड़ेगा जो कि एक सिंपल प्रोसीजर है यह होगे रिमूव तो अगर आप गौर से देखे तो इसमें अपने को मिलता है एक hydraulic pump जो कि इसको soft close करने में help कर सकता है तो यह जो black वाल आपको दिख रहा है वो है इसका hydraulic सिस्टम अगर आप इसको बराबर से देखे तो यह कुछ इस तरह से क्लूज होंगे अगर इनको fix करने के लिए आपको location पर align करना इनको और जस्ट प्रेस करना यह हो गया लॉक यह हो गया आपका डॉर फिक्स जस्ट इन टू सेकिंद्स यह जो हिंजे से हैटिक का पूरी तरह से निया रेंज है जो की कंपिट करता है local brand के साथ में क्योंकि इसका जो है जो हैटिक जो प्रीविज प्रोड़क्त जो है वो जो की अभी भी कंट्ईूूनिज है मार्केट में उनके रेट जो है थोड़े प्रीम रेंज में इन हिंजेस के आपको मेलता है अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और फीचर में भी अगर आप इसी तरह के नए प्रोड़क्स के अपडेट्स पाना चाहते हैं तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भोले थैंक यू फॉर वाचिंग दिस वीडियो